वास्तु के अनुसार घर में कच्छुआ रखने का शुब समय और स्थान कच्छुआ जिन्हें इच्छा पूर्ती का प्रतीक माना जाता है वास्तु शास्त्र में एक महत्व पूर्ण भूमिका निभाते हैं माना जाता है कि घर में कच्छवा रखने से सकारात्म कूर्जा, सम्रिध्धी, सुक्षान्ती और दीरघायू आती है कब रखें? नए घर में प्रवेश करते समय, नए घर में प्रवेश करते समय कच्छवा रखना शुब माना जाता है इससे घर में सकारात्म कूर्जा का प्रवेश होता है और वास्तु दोश दूर होते हैं मंगलवार मंगलवार को कच्वा खरीद कर घर में रखना शुब माना जाता है शुकलपक्ष शुकलपक्ष में भी कच्वा खरीद कर घर में रखना शुब होता है कहां रखें, उत्तर दिशा, वास्तु के अनुसार, कच्च्वे को घर की उत्तर दिशा में रखना सबसे शुब माना जाता है ये दिशा करिय और व्यवसाय से संबंदित होती है पूर्व दिशा, पूर्व दिशा भी कच्वे को रखने के लिए उप्युक्त होती है ये दिशा स्वास्थे और सफलता से संबंधित होती है इशान कोन, इशान कोन भी कच्वे को रखने के लिए शुब माना जाता है ये दिशा ज्यान और बुद्धी से संबंधित होती है उत्तर पश्चिम दिशा कच्वे को स्वच और पानी से भरे कंटेनर में रखना चाहिए कच्वे के कंटेनर को सूर्य की रोशनी में रखना चाहिए कच्वे को नियमित रूप से भोजन देना चाहिए कच्वे को स्पर्श करते समय स्वच हाथों का उपयोग करना चाहिए ये ध्यान रखना महत्वपूर्ण है कि कच्चवे जीवित प्रानी है और उन्हें पालतु जानवर के रूप में नहीं रखा जाना चाहिए. यदि आप कच्चवा रखना चाहते हैं तो कृपया एक जिम्मेदार पालतु जानवर मालिक बने और उनकी उचित देखभाल करें अतिरिक्त जानकारी आप वास्तु विशेशगे से सलाह लेकर अपने घर के लिए सबसे उप्युक्त स्थान का निर्धारन कर सकते हैं. आप धातु, पत्थर या लकडी से बने कच्चवे रख सकते हैं. आप जीवित कच्चवे भी रख सकते हैं, लेकिन उनकी उचित अकभाल करने के लिए तयार रहें. ये जानकारी आपको घर में कच्चुआ रखने के बारे में वास्तु के अनुसार मार्कदर्शन प्रदान करती है.